एक शेर जंगल में रहता था। वो जंगल का राजा था और बड़ा बलशाली था। सारे जानवर डर के कारण उसका गुणगान करते थे। उसी जंगल में एक बुद्धिमान बंदर रहता था। वो शेर से नहीं डरता था और उसका गुणगान नहीं करता था। शेर को बंदर की यह बात बुरी लगती थी। एक बार उसने बंदर को बुलाया और कहा, जंगल के सारे जानवर मेरी तारीफ करते हैं, लेकिन तुम नहीं। ऐसा क्यों? बंदर ने पूछा। मैं किस बात पर आपकी तारीफ करूं? शेर बोला, मैं बलशाली हूं, जंगल के सारे जानवर मुझसे डरते हैं। बंदर बोला, वनराज, मैं बल को नहीं बुद्धि को मानता हूं, इसलिए मात्र बल के कारण मैं आपका गुणगान नहीं करूंगा। यह बात शेर को बुरी लगी और दोनों में विवाद हो गया। विवाद का विषय था बुद्धि या बल। शेर की नज़र में बल बड़ा था, किंतु बंदर की नज़र बुद्धि। फिर बंदर बोला, शेर महाराज, बुद्धि ही बड़ी है। बुद्धि से हर कार्य संभव है, चाहे वो कितना ही कठिन क्यों न हो। मैं बुद्धिमान हूं और अपनी बुद्धि का प्रयोग कर किसी भी मुसीबत से आसानी से निकल सकता हूं। कृपया यह बात मान लीजिए। बंदर का जवाब सुन शेर भड़क गया और बोला, चुप कर, तू बल और बुद्धि की तुलना कर बुद्धि को बड़ा बता रहा है। बल के आगे किसी का जोर नहीं चलता। मैं बलवान हूं और तेरी बुद्धि मेरे बल के सामने कुछ भी नहीं। मैं चाहूं तो इसी क्षण इसका प्रयोग कर तेरे प्राण ले सकता हूं। बंदर कुछ क्षण शांत रहा और बोला, महाराज, मैं अभी तो जा रहा हूं, पर मेरा यही मानना है कि बुद्धि बल से बड़ी है। एक दिन मैं आपको ये साबित करके दिखाऊंगा। मैं अपनी बुद्धि से बल को हरा दूंगा। शेर बोला, मैं उस दिन का इंतजार करूंगा जब तुम ऐसा कर दिखाओगे। उस दिन मैं जरूर तुम्हारी इस बात को स्वीकार करूंगा कि बुद्धि बल से बड़ी है, पर तब तक बिल्कुल नहीं। इस बात को कई दिन बीत गए। बंदर और शेर का आमना सामना भी नहीं हुआ। एक दिन शेर जंगल में शिकार कर अपनी गुफा की ओर लौट रहा था। अचानक वो पत्तों से ढके एक गड्ढे में गिर गया। उसके पैर में चोट लग गई। किसी तरह वो गड्ढे से बाहर निकला तो उसने देखा कि एक शिकारी उसके सामने बंदूक ताने खड़ा है। शेर घायल था। ऐसी अवस्था में वो शिकारी का सामना नहीं कर सकता था। तभी अचानक कहीं से शिकारी पर पत्थर बरसने लगे। शिकारी हड़बड़ा गया। इसके पहले कि वो कुछ समझ पाता, एक पत्थर उसके सिर पर आकर लगा। वो दर्द से तिलमिला उठा और अपने प्राण बचाने के लिए वो वहां से भाग गया। शेर भी चकित था कि शिकारी पर पत्थरों से हमला किसने किया और किसने उसके प्राणों की रक्षा की। वो इधर उधर देख रहा था कि सामने एक पेड़ पर बैठे बंदर की आवाज उसे सुनाई दी। बंदर ने कहा, महाराज, आज आपके बल को क्या हुआ? इतने बलवान होते हुए भी आज आपकी जान जा सकती थी। बंदर को देख शेर ने पूछा, तुम यहां कैसे?
बंदर ने बताया, महाराज, कई दिनों से मेरी उस शिकारी पर नजर थी। एक दिन मैंने उसे गड्ढा खोदते हुए देखा तो मैं समझ गया था कि वो आपका शिकार करने की फिराक में है। इसलिए मैंने थोड़ी बुद्धि लगाई और ढेर सारे पत्थर इस पेड़ पर रख दिए ताकि आवश्यकता पड़ने पर पत्थरों का उपयोग शिकारी के ऊपर कर सकूं। बंदर ने शेर की जान की रक्षा की थी, इसलिए शेर ने उसे धन्यवाद दिया। शेर को अपने और बंदर के बीच की बात याद आई। शेर बोला, बंदर भाई, आज तुमने सिद्ध कर दिया कि बुद्धि बल से बड़ी होती है। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मैं समझ गया हूं कि बल हर समय काम नहीं आता है, लेकिन बुद्धि हर समय काम आती है। बंदर ने उत्तर दिया, महाराज, मुझे खुशी है कि आप इस बात को समझ गए।